नमस्कार साथियों तो मौझूद हुए हैं आपके सामने हिमाचल प्रदेश की बड़ी ताजा ख़बर के साथ तो प्रदेश मंत्री मंडल की कैबनेट बैठक से जुड़ी बड़ी ख़बर आपके समक्ष लाए हैं तो हिमाचल कैबनेट की बैठक शुरू साथ दिन में तीसरी बैठक बजट अभिभाशन को मिलेगी मंजूरी पंद्रा सो रुपए गारंटी पर फैंसला संभाव हिमाचल कैबनेट की बैठक शुरू हो गई है इसकी अध्यक्षता सीम सुखविंदर सिंग सुखु कर रहे हैं वहीं पिछले साथ दिन में यह तीसरी कैबनेट बैठक है वहीं मुख्यमंत्री सुखु इस बैठक में 17 मार्च को पेश होने वाले बजट को भी मंजूरी दे सकते हैं इससे पहले एक मार्च और तीन मार्च को प्रदेश मंत्री मंडल की बैठक हो चुकी है सीम की विस्तता के कान आज की बैठक एक घंटा देरे से शुरू हुई आज होने वाली बैठक में सरकार द्वारा कई महत्पों नेरने लिए जा सकते हैं 18 से 6 साल तक की उमर की महिलाओं को 1500 रुपए दिये जाने के बारे में कैबनेट बड़ा फैंसरा ले सकती है इसके अतरिक तीस गारंटी को लागू करने से पहले कैबनेट ने सब कमेटी का गठन किया है सब कमेटी की रिपोर्ट के अधार पर मुम्किन है कि आज होने वाली मंत्री मंडल की बैठक में सरकार को ही फैंसरा ले इससे पहले 3 मार्च को हुई बैठक में सरकार ने अपनी पहली गारंटी OPS को लागू करने का बड़ा फैंसला लिया है वही पुरानी पैंशनी योजना को सरकार एक अपरेल 2023 से लागू कर रही है तो यही है बड़ी विशेश कवर की हिमाचल प्रदेश मंत्री मंडल की कैबनेट बैठक शुरू हो चुकी है तो इस कैबनेट बैठक में क्या बड़े फैंसले होंगे वो भी हम आपके समक जरूर साजा करेंगे तो अभी के लिए यही है बड़ी खास ख़बर तो प्रदेश की ताजा ख़बरों को पाने के लिए चनको जुरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पो बोचिंग जैहिंग जैहिमाचल मनमोनी वशी करनवाब मुठ करनी गर बैठे 11 गंटों में A to Z समस्याओं का पक्का समाधान करवाएं 101% रंटी स्टांप पेपर पर लिख कर लें अभी फोन करें मोबाइल नमबर 58605-81665